कॉंग्रिस महासचिव या यू कहें कि कॉंग्रिस पार्टी के लिए तिनके का सहारा बनी प्रियांका गांधी वाड्रा की फेवरेट लाइन है लड़की हूँ लड़ सकती हूँ इसी नारे के भरोसे वो यूपी में कॉंग्रिस का ज़ंडा गारने की तयारी में है पर अब उनकी इसी लाइन को लेकर उनकी पार्टी पर निशाना साधा जा रहा है मामला ये है कि जिस डॉक्टर प्रियांका मौर्या को कॉंग्रिस ने लड़की हूँ लड़ सकती हूँ कैम्पेन की पोस्टर गर्ल बनाया था उन्होंने आरोप लगाया कि पार्टी की लोगों ने उनके साथ जातिकत भेदभाव करके ओबीसी होने की वजह से उनको टिकेट नहीं दिया लखनव की डॉक्टर प्रियांका की फेस्बुक वॉल बताती है कि वो पेशे से होम्योपैथी की डॉक्टर है और इंडियन नैशनल कॉंग्रिस से जुड़ी हुई है डॉक्टर प्रियांका ने आरोप लगाया कि पूरा कैम्पिन ही धांदली है इसकी जाच होनी चाहिए और तो और उन्होंने तो सोशल मीडिया के जरीए ये खबर भी दी है कि जातिकी वजह से ही विधायक नरेश सैनी को भी स्तीफा देना पड़ा है यूपी विधान सुभा चुनाव को अब ज्यादा दिन रह नहीं गए हैं ऐसे में इस तरह कॉंग्रेस कारिकरताओं का खुद बागी हो जाना कॉंग्रेस के भविशी पर क्या असल डालेगा ये तो चुनाव और नतीजों के बाद ही पता चलेगा फिलहाल वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और ऐसी तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए चानल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा